नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Govt Helpline YouTube channel पर। दोस्तों, अगर आप भी एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हैं, आपका भी सपना एक सरकारी नौकरी लेने का है, और प्यारे भाई और बहनों, यहाँ पर आप आपको भी यहाँ पर 2023 में अभी तक कोई भी नौकरी नहीं मिली है, आपका भी सपना एक नौकरी लेने का है, तो मैं आज आपको इस वीडियो में एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी बताऊंगा, क्योंकि यहाँ पर एक ऐसी भर्ती का जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है, जो यहाँ पर 2023 के एंड में यहाँ पर आवेदन शुरू होंगे और यहाँ पर जनवरी में, फरवरी में या फिर 2-3 महीने तक है जो 2024 के अंदर 2-3 महीने आपके जो आवेदन पत्र है वो भरे जाएंगे और इस आवेदन पत्र में यहाँ पर आपका सिलेक्शन है जो होने वाला है। तो मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा ये कौन सी भर्ती है, साथ ही मैं यहाँ पर भर्ती की बात करूँ तो भर्ती में आवेदन करने के लिए क्या-क्या योग्यता चाहिएगी और योग्यता के साथ साथ में आप कौन से राज्य से हैं, कैसे आपको यहाँ पर आवेदन करना होगा, इसके बारे में भी आपको इस वीडियो में डिटेल से समझाऊंगा। क्योंकि कुछ मेरे प्यारे भाई और बहन हैं जो यहाँ पर राज्य का ध्यान नहीं रखते हैं या फिर उनका जो क्वालिफिकेशन होती है उसका ध्यान नहीं रखते हैं, तो यहाँ पर उनको भी यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर आपको जो यहाँ पर जानना भी जरूरी है, वहाँ पर गलती कर बैठते हैं और उनका फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाता है। तो उनका फॉर्म रिजेक्ट होने का कई सारे कारण होते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप आयु सीमा का ध्यान नहीं रखते हैं या फिर अन्य क्वालिफिकेशन की ध्यान नहीं रखते हैं, यानी कि योग्यता की ध्यान नहीं रखते हैं, तो यहाँ पर आपका फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाता है। और मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर फॉर्म भरने का मौका है जो इसमें आपको एक ही बार मिलेगा, तो आपको आवेदन है वो बिल्कुल सावधानी से करना होगा। आपको मैं बता दूँ, इसमें यहाँ पर जो ग्राम पंचायत भर्ती 2023 का जो नोटिफिकेशन अभी जारी हुआ है फिलहाल, लेकिन अब उसमें जो आवेदन पत्र है वो भर भरने कब स्टार्ट होंगे और यहाँ पर जो अब जनवरी में भी यानी कि जो 2024 के अंदर भी आपको 2-3 महीने इसके आवेदन पत्र देखने को मिलेंगे, तो यहाँ पर आपको कब से आवेदन करने को मिलेगा वो भी मैं आपको इस वीडियो में समझाऊंगा। और मैं आपको बता दूं, इस भर्ती की खास बात यह है कि आप अपने ही पंचायत में नौकरी कर सकते हैं, आपको दूर कहीं जाने की ज़रूरत नहीं होगी और इसमें ना तो कोई परीक्षा होगी ना ही कोई इंटरव्यू होगा, ये बिल्कुल सीधी भर्ती होने वाली है। और इसमें सैलरी की भी बात करूँ तो सैलरी आपको कम से कम पचपन हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी। ये भी आपके लिए एक बहुत ही अच्छा मौका है आपको एक नौकरी लेने का, और ये बहुत ही अच्छी भर्ती है जिसमें आप है जो अपना आवेदन पत्र भर सकते हैं। अब लेकिन दोस्तों अब आती है आयु सीमा की बात। तो आयु सीमा में मैं आपको बता दूं, कुछ मेरे प्यारे भाई और बहनें जिनकी आयु सीमा यहाँ पर 18 वर्ष से कम है या फिर आपकी जो 40 वर्ष से अधिक है, तो इसमें आप बिल्कुल भी आवेदन नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इसमें जो योग्यता रखी गई होती है वो यहाँ पर 18 से अधिक होती है और 40 वर्ष से कम होनी चाहिए आयु सीमा, उसी को यहाँ पर आपका फॉर्म है जो भरा जाएगा। अगर क्या है आप अन्यथा फॉर्म भरते हैं तो आपका फॉर्म है वो सीधा रिजेक्ट हो जाएगा, आपको पता ही नहीं चलेगा। फिर आप है जो आ, कमेंट करेंगे कि भाई साहब हमारा रिजेक्ट कैसे हो गया, फॉर्म क्यों नहीं भरा जा रहा है। तो ये कारण भी बहुत ही ज़्यादा लोगों को प्रॉब्लम आ रहा है, ये भी आपको ध्यान में रखना हो, रखना के बाद ही आपको आवेदन करना होगा। तो चलिए इसकी official website पर चलते हैं और यहाँ पर मैं आपको पूरी जानकारी है वो समझा देता हूँ।
दोस्तों आप लोग देख सकते हैं हम लोग आ चुके हैं यहाँ पर पंचायती राज मंत्रालय भारत सरकार की official website पर। Ministry of Panchayati Raj government of India की official website के अनुसार मैं आपको पूरी जानकारी है जो सारी की सारी समझाऊंगा।
जिसमें आपको आवेदन कैसे करना है, आवेदन के अनुसार यहाँ पर फॉर्म डॉक्यूमेंट कैसे भरना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपके लगेंगे और आपकी जो यहाँ पर अंतिम तिथि क्या है फॉर्म भरने की, ये भी सारी जानकारी है जो मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा। आपको मैं बता दूं, सबसे पहले यहाँ पर पंचायती राज मंत्रालय भारत सरकार की ओर से बहुत ही बड़ी भर्ती है जो जारी कर दी गई है। इस भर्ती के तहत आप सभी लोग हैं जो चाहे महिला है, पुरुष है, कोई भी व्यक्ति है, जो आप इस भर्ती के तहत आसानी से आवेदन कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं, ग्राम पंचायत चुनाव एवं ग्राम पंचायत के बेहतर विकास के लिए कई प्रयास किए गए हैं और ग्राम पंचायतों को सुदृढ़ बनाने के लिए कई प्रयास किए गए हैं, जिसमें से ये ग्राम सहायक, ग्राम सचिव और ग्राम शिक्षक की भर्ती है जो इसका बहुत ही बड़ा योगदान रहता है। इसलिए यहाँ पर इस भर्ती को है जो बार बार है जो सरकार निकालती रहती है, जिससे कि आप अपने ही पंचायत को यहाँ पर सुदृढ़ बना सके, अपने ही पंचायत का जो विकास कर सके और ये जो जॉब है जो आपको अपने ही पंचायत में करनी होगी। इसीलिए दोस्तों आपके लिए ये जो जॉब है जो अपने ही पंचायत में मिलने वाली है। और मैं आपको बता दूं, पंचायती राज मंत्रालय भारत सरकार की ओर से ग्राम पंचायत भर्ती 2023 के तहत महिला और पुरुष दोनों है जो इस भर्ती के तहत आवेदन कर सकते हैं। महिला और दोनों के लिए बहुत ही बड़ी भर्ती है। इस भर्ती में यहाँ पर वेतन की मैं बात करूँ तो वेतन यहाँ पर चौबीस हज़ार रुपये पर मंथली आपको मिलेगा। और वहाँ पर पदों की संख्या की मैं बात करूँ तो पदों की संख्या जो एक लाख पचास हज़ार पद है, जो मेरे हिसाब से आपके लिए बहुत ही बड़ी भर्ती होने वाली है। ये भर्ती है जो बहुत ही बड़ी भर्ती साबित होने वाली है। और मैं आपको बता दूं, इसमें आपकी है जो आठवीं पास, दसवीं पास, पाँचवीं पास, बारहवीं पास है तो आप इस भर्ती के तहत आवेदन भी कर सकते हैं। अब रही बात ग्राम सहायक, ग्राम सचिव और शिक्षक के पदों की, ये तीन पदों पर यह भर्ती निकली है, जिसमें आपको कौन कौन से पद के लिए आपके पास में क्या क्या योग्यता होनी चाहिए, इसके बारे में मैं आज आपको इस वीडियो में विस्तार से समझाऊंगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, बिना परीक्षा सीधे मेरिट के आधार पर यह भर्ती होगी, जो कि ये भर्ती है जो ऑल इंडिया में है। अगर आप भारत के किसी भी राज्य में रहते हैं, चाहे आप हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, यूपी, बिहार, कर्नाटक, हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, तो आप इस भर्ती के तहत आसानी से आवेदन कर सकते हैं। जरा हमें कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा आपका जिला कौन सा है और आपका नाम क्या है और आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, यानी कि आपने कितने तक पढ़ाई कर रखी है, वो भी हमें कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा। नोट में क्या लिखा है, नोट में मैं आपको बता दूं, भारत की सभी ग्राम पंचायतों से दो ग्राम सहायक, दो ग्राम सचिव, तीन शिक्षक नियुक्त किए जाएंगे। इसमें दोस्तों आपका भी नंबर लग सकता है और ये फॉर्म है जो आपको कैसे भरना है ये मैं आपको पूरी जानकारी बताने के बाद में फिर यहाँ पर आपको समझाऊंगा, जिससे कि आप अपना फॉर्म है वो आसानी से भर सकें और कोई भी गलती है जो फॉर्म भरने में न करें। और मैं आपको बता दूं, ग्राम पंचायत भर्ती के तहत विभिन्न पदों पर विभिन्न रोजगार समाचार पत्रों में भी प्रकाशित किया जा चुका है। सभी उम्मीदवारों से निवेदन है कि अगर वह इस भर्ती की योग्यता को पूरा करते हैं तो अंतिम तिथि से पहले जरूर आवेदन कर लें। अब दोस्तों आपको अंतिम तिथि का वेट नहीं करना है। यहाँ पर जो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो वेबसाइट are below पर जारी हो चुका है। और यहाँ पर ग्राम पंचायत के तहत हर ग्राम पंचायत से दो ग्राम सहायक नियुक्त किए जाएंगे, तीन सचिव नियुक्त किए जाएंगे और तीन है जो शिक्षक नियुक्त किए जाएंगे पोस्ट विवरण में, ये आपको देखने को मिलेगा। अब दोस्तों रही बात आपकी शैक्षणिक योग्यता, जिसमें आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है इसका बहुत ही बड़ा रोल रहता है, बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो ये आपके लिए होने वाला है। अब मैं आपको इसमें समझाऊंगा कैसे आपको आवेदन करना है। अगर दोस्तों आप है जो इसमें से एक ग्राम सहायक पद के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो इसमें आपके लिए जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पर केवल और केवल आठवीं पास चाहिए। अगर आपके, अगर आप दसवीं पास है तो यहाँ पर आप ग्राम सचिव पद के लिए ही आवेदन कर पाएंगे। और उसके बाद में अगर आप बारहवीं पास है तो केवल और केवल बारहवीं पास है तो आप तीनों पदों के लिए जो आवेदन कर सकते हैं। अब मैं आपको बता दूं, इसमें आपको ये सारणी मैंने बना दी है, इसको आपको समझना कैसे मैं आपको बता देता हूं। अगर आप बारहवीं पास है तो आप इसमें भी आवेदन कर सकते हैं और इसमें भी आवेदन कर सकते हैं और यहाँ पर इसमें आठवीं पास यानी कि जो ग्राम सहायक का पद है इसमें भी आवेदन कर सकते हैं। यानी कि आप तीनों पदों के लिए है जो आवेदन कर सकते हैं। और जिसमें आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अनुसार आपके यहाँ पर क्या क्या रहने, तो देख लीजिएगा यहाँ पर आप तीनों पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। अगर आप दसवीं पास है तो दसवीं पास है तो आप ग्राम सचिव में नियुक्त का आवेदन कर सकते हैं और ग्राम सहायक में भी आवेदन कर सकते हैं। दसवीं पास के लिए दोनों पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं, बारहवीं पास तीनों पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। अगर आप आठवीं पास है तो केवल एक पद के लिए आवेदन कर पाएंगे। ये प्रोसेस रहने वाली है, आपको जल्दी से समझना है। और मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर सैलरी, अब दोस्तों बात आती है सैलरी की। अब आपको सैलरी कैसे मिलेगी, तो सैलरी में मैं आपको बता दूं कि आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अनुसार जिसमें आपका जो पद का चयन किया जाएगा उस अनुसार आपको सैलरी दी जाएगी। सबसे पहले आता है ग्राम सहायक का जो यहाँ पर पद है उसके लिए आपको सैलरी है जो तीस हज़ार रुपये प्रति माह सैलरी है जो आपको मिलने वाली है। अब दूसरी है जो ग्राम सचिव, ग्राम सचिव पद के लिए पोस्ट के लिए आपको यहाँ पर पैंतालीस हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी और शिक्षक के लिए आपको पचास हज़ार रुपये जो सैलरी मिलेगी। ये तीनों पदों पर ये आपको इस तरीके से सैलरी मिलेगी। जो धीरे धीरे आपका पद का प्रमोशन होगा उसके साथ ही में इसके साथ अगर आपकी सैलरी भी बढ़ती भी रहेगी। अब बात आती है आवेदन करने की तिथि की। आवेदन करना कैसे है ये मैं आपको समझा देता हूँ। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको यहाँ पर नोट कर लेना है, याद नहीं रहे तो यहाँ पर आप इस वीडियो को सेव कर दीजिएगा ताकि आपको आसानी से याद रह जाए। और इसकी अंतिम तिथि अभी तक।